कुछ नहीं हो रहा है, फोकलिवादें हो रहे हैं नोजमान बच्ची आर्ड मर रहे हैं उने सुगधा नहीं मिल रही है आज ट्रामग के लिए इन वो ड्रामा सेंटर के रेखा घ्रामा धूरा है बना हुगा है उए हम consistent इस सरकार में यह हलाच पिदा हो गये आप उसी का कारड़ कि आज जगे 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 नगर निकम आज एकतम क्यों मसीन यूग इस तर्बे चला रहा है जब जगे जगे पोस्ट वोडिंग जनता को सचेत करने के लिए लगनेच चाहिए थे कुछ नहीं हो रहा है कि योगी जी आये बावा आये और बावा आन इस गाड़ी आई दबर लबर दिली मेट्रों तो दिली मेट्रों पूरी मतलब तूरू है आप बताइए ये रूजगार गूम रहे हैं बजट नहीं है गौस आला इंगोने श्टार्ट कराई उसके लिए बजट नहीं है गौस आलाओं में गाये मर रही है जिस मुद्दे पर ये चुनाव लड़ते हैं उन्हीं मुद्दों पर उनकी गाये नहीं गाये गायों में लिए आज प्रोपर बजट नहीं है नमस्कार कियाए में आपका स्वागत है आज एक खास मुलाकात प्रगतिसील समाजवादी पार्टी लोहिया वाहिनी से जलाद देख्ष इंजिनि कैसे समाजवादी पार्टी के विपक्ष में प्रगतिसील समाजवादी पार्टी आई है और आप फिरोजाबाद से जलाद देख्ष हुए एक इंजीनियर होते हुए आपने कि पुलिटिक्स में जाने के बारे में कैसे सोचा इन सब बातों पर हमस्राश करेंगे तो सबसे पहले में यह जानना चाहूंगा कि आप कुछ अपने बारे में बताएं आपकी विक्टिकत जो आपका विक्टिकत तो है जैसे आप पहले हमारे इंजीनियर रहे आपने के country कि मुझे मुझे एप इपाइड मुझें को सब्सक्राइब और अच्छे सब्सक्राइबरी सब्सक्तृ आग मने मैं ने बिटेख गाजयवाद से किये, बिटेख मेकनिकल से किये, तो फिर बेतने कर दिए, ने जोब किया, जोब में मेकनिकल सेक्टर उस-टाइम गाड़ जादा डाउन था, प्लिसमेंड सही से नहीं उपा रहे थे, पाइक बवगैरा और वहां का जो मजे दिखते लिए, मुझे थोड़ा पढ़ना था है, और मैंने पापा से बोलाकि पापा जी या तैयारी क्रॉप्थी चीह पापा ठीकी के लिए आगी और गपकता हैता यह क्अिक बॉचिeger है में आयएश की वाजिराम के पोचिग वन रिया है, पोचिगस मैं पोचिगें। इसमें तैयारियों में शेडूल किया, फिर वहां जाके मुझे पता लगा कि JNU यहां एक संस्तान है, जहां करतिवर्स कई पार्टी वहां से प्रोपगेंडा चलाती हैं, कई पार्टी पॉलिटिकल थिंकर्स वहां से निकले बुड़े हैं, तो मुझे उस JNU संस्तान के बा मैं पढ़ा, चार-चार गंटे, छिर्फ चार या पांच विन्टे में सोता था, मिल्टर एली, मैंने अपने आपको वहां फोकस किया, चीजें पढ़ी, अनलाइज करी, वहां एक आई-एस का जो तरीका था, जाना जो एक रास्ता जो था, इस का वहां कहीं न कहीं न कहीं आपफेशन करी, ननगे पने अपको तैयारी के लिए क्रिपरेशन करी, मैंने पहली अटेंप्त मैं एक नम्मर से मैं बिसे करगी, मैं अप्लाए किया था, मैंने अपनी इस्ट्रीम अपने आपको डारिक्सन चेंज गी, यूगि मैं साइंस का इस्टुनेट रहा हूँ, त मेरी तैयारी उस हिसाब से नहीं हुपाई लेकिन लगाता समय समय पर आधरी इंश्री से फाल्सिंग है अधरी जी वहारे राज़िती गुरू जी इनसे मेरी मुलगात होती रहती थी पाच्छीत होती रहती थी उस दर्मियान स्वाइधी पार्टी में एक जो खला हुआ था इनका दोनों का भिखराब हुआ तो मैं आज अधरी राष्टियत जी जो आज प्रिटी सानजी पार्टी के राष्टियत रेच्छे हैं इनके टेच्मेंटा उन्हों ने पिर बोला हुटा आप रोजाबाद में सब्सक्राइध के नाम से चल बाता मैं उस से जोड़ा उसका पार्ष्ट कार्क्रम था है हमाने इनका यंद जनंविक पार्टी नहीं बनीड तो जैर सी बात है कि मैंने इस चाहिंगी आधरी जो हमारी जिलात आजब जी है शरीर अजीम भाई है उनको इन्वाइट किया वो किसी करणवस नहीं हापाई लिए हमने एक मीडिया की कवरेज में लेते हुए और एक अच्छा जनब देखा है कि पहला मेरा पॉलिटिकल प्रॉड़ा उसके बाद हम लोग लगातार ग्रोद परदसन ग्यापन आजब दरना यह सारी चीजें करते रहें तरह पर आगे चलके फिर अदर्णी राष्टी अद्यव जी ने इन्होंने एक मोर्चा बनाया नेता जी मुराइम शींग आदर्णी के कहने बर वो मोर्चा था समाए होते सेकुलर मोर्चा तो उस मोर्चे के बनने पर सबसे पहले हमने सवास्च चोड़ाई पर एक्यामन किलो मंदी के लगड़ी गड़ाई है अच्छा तो वह भी बड़ा कारगरम था उस जिन काफी यूथ था वह बड़ा कारगरम था पिर उसके बाद πάrti बनी पार्टी में यूट में पूरे यूटी बन मां सबसे पहला वे रखेक्ज में बना पूरे यूट में फ्रफेत करना तो सबसे पहला यूथ में पारटी बना है मुझे यूंट में मुकमें मिला और आदर्णी अजीम भाई के देत्रत में मुझे मुझे मुकमें काम करनÈं का काम सीखने का कि राजनिति कblowing में celery की नहीं था पड़ाही की छेतर fitted में राजनित्म redy नायंत्रे में गरीम जंता जो ग्राउंड तक प玩़ने का मक्सद कि राउन तर पहुंचें, आज हम पहुंच भी रहे हैं, एक अपनी पॉलिटिकल जो विचार दा रहा है, समाजबात की विचार दा रहा है, प्रतिक बर्व व्यक्ति से मिलना हैं, और उनका काम जितना हम लोग कर सकते हैं, कर पा रहे हैं, उनका करेंगे, कुसिस करेंगेंग सबस्क्राइबाश्टियद जीन ध करना हम फार्व जसवर कि रहे हैं कि फईचार रहे हैं कि पिछले दोन हमें ऑजीम भाही के बारे में आपने बात किया तो वे जेल में थे तो उस समय फिर्द पार्टी को या कि रोजाबात को कैसे आपने सम्हाला क्या कुछ अपने काम उनकी अनुपस्थिती में ऐसे कि यह जो आपको लगता है कि उनको करने चाहिए थे और वो कमान आपने सम्हाली हूँ कि अधर भाई जएल में गए जिल जाने के बात आपको कि इनको कि वहमारा ये जिल्हर का पतान ता जो फीजी अधान आपको ज़ेश को देंके लिए रहती दिल ऑड़ी नहीं है प्षब तो पर्टी के अधेस आये तो पप्रटी के सभी लोग ने मिलके अधेक्रत के पदादकरियों के चाहिए जन्ट के सिर्षाग lethal In positions पृष दीड़ करने करें तो सभी लोगों ने मिलके अब आगे किया रंडीतिया हैं किस तरीके से आप जिले में काम करेंगे हैं जिकी अधीन भाई एक सीनिय लीडर हैं करीब 30-35 साल पुरानी राजनी थे और वो लीडर हैं जिन्होंने जमीन से उठके मैंने साइस सुना आए तो इक बार बता रहे थे मुझे कि मैं जिला सच्छे गुआ करता था मान अगर मान अगर सच्छे पीरा फिर मान अगर अग्जेश बने तो यह तो कात्यों की एक राजनेते क्यात्रा है तो उन्होंने पर्स भी बिछाए हैं लोगों को पहले सूचना पर देले कर पहले यह सोचल मेडिया नहीं था तो उन्होंने बताते थे कि हम लोगों को जो परिष्ट नेता थे समय परिष्ट नेता थे तो उन्हें एक रडियो माइक लेके लेक्सी पर बठा दिया करते थे क्योंकि फिरुजाबद की तंग गलिया हैं आपने दिखियें तो में फिरुजाबाद वहीं हुगा करता था तो उन्हें उस पर माइक पर बठा दिया उन्हें पूरे फिरुजाबाद बने बोलते जा रहा हैं उन्हें बोल देगा बहुत सब्सक्राइब नहीं अपनी पॉलिटिकल केरियर में फर्स बिचाने से किये लोगों की सुना है कि पूर्म, कि और फिरुजाबाद नहीं एक से लूँ één पूर्दिकम काने आ मौकमेठा फिरुजाबाद इसे बैसता हैं किया हैं। और वो कल पर सुभाइट में भी कह रहे थे कि हुआने पूर जो यहां सांसर थे उनके पिता के साथ भी काम किया, जो राज राम उपल जी है, उनके साथ भी काम किया, वो ही एक ऐसे इस केडर के नेता है, कि हुआने सब के साथ काम किया, और उनके साथ आपको काम करने का, उन दिन दिन बर चलते थे मैं में उनके साही होता था वही शाम तक बरकरार देंड रहता है लेकिन वह इस क्याडर के निता है कि अभी घटना घटी है या उस पर बोलना है उसको बयान देने हैं उसके एकोर्डिंग लिग वह बगाला है तो ऐसे बहुत कम नेता होते हैं जो अनुरूट अपनी आपको ढ़ले और अपनी बात को सही तरीके से सही पेस्ट कर भाएं या जी बाई गंदर बख्व में ये कर लाए और बहुत अच्छा बोलने वाली है ये तो है कि अजीम बहुत अच्छा बोलते भी हैं और जनता तक अपनी बात को सपाट तरीके से वह रख भी पाते हैं तो अच्छा एक फिर मैं आपकी विक्तिकर जिन्दगी पर जाओंगा आपकी अभी शादी हुए है रिसेंटली तो आपकी घर से जो आपकी पत्नी है वो पीछडी मेरे छिखाल से पीछडी है थे मॉपने कर रही और अच्छा तो और आप अगाः को एंजीनियर जो मेकैनिकल से जिनियर तो कैसा आपका मतलब एक पड़ा- compliance है अच्छी कि एक परसनल लाइब एक नया तजरुआ है एक नई लाइब की सुरुआत है कुछ चीजें ऐसी होती है कि अब जब मैं आया था तो बहुत चीजों करता था खासकर अपनी पॉलिटिकल लेंगवेज जब मैं सोसल मेडिया पर जाद अतर एक्टिव रहता हूं तो सोसल मेडिय पेस्ट और बहुत सारी नेता डालते है बलागाए अपनी जो भी उनकी दिन चर्डया होती है उसके बारे में रुक घटना होती है जोनकी बॉलिटिकल कोई जर्नी हैं आप किसी चीज की कोई अंदोलन ने उसके बारे में डालते हैं तो नेता अक्सर मिस्टेक कर देते हम म यहां जगए जगए हम लोग जाते हैं सचित लोग कमें फोड़ी सी मेरी फ्लिवेंसी अब डाउन हो गई है जिनके साथ मेरे आने से बॉंसर मुझे टूटती है कि आपने यहां गलती किये और फिर सुधार करवाती है तो एक सहारा बन गया है तो वह आप पॉलिटिक्स में हैं वह प्रोफेसर बनने जा रही है तो क्या वह भी पॉलिटिक्स में कभी आप उनको लेकर आएंगे या फिर उनको प्रोफेसर तक किसी में तरखेंगे देखेंगे तो अभी समय है वह अभी और देखेंगे अभी तिलाल तो मैं ही हूँ अभी वॉलिटिक्स में है रहा है कभी फार अजय के दादा जी मेरे पर्दान रही है परिटर जिला को सध्यक्ष रहे अर्च्थ और मैं अब्ड़ा परिवार की एक तरह से देखेंगे है तो समाज की सिवा में लगा हुआ है अभी थोड़े दिनों पहले आपने एक केंपेंड चलाया था गांगां पांपां संदेश तो क्या संदेश उसमें आपने जन्ता को दिया और क्या आपको उसका फीडबेक मिला राश्ती अध्यक जी आद्रणी अध्यक फ्रीशा पाल जी का आदेश था त्रेते जिले में गांपौन एक संदेश सब्रहों इत्रा निकाली गाई थी हम लोग यूव new party की लोग ने की पॉसिस करी सरकार की बिफल्ता हो के बारे की बखाए बढ़ती मेंडाई के बारे में बताया, बीरोज़गारी के बारे में बताया और अपनी सपा के सरकार के, जो हमारी पूर समयवादी सरकार थी, उस सरकार की नीतियों के बारे में बताया, जो आदरणी मंतरी जी के जरी आदरणी स्री से पाल सेंगे आदर जी ने जो काम किये प्रगतिसील समाजवादी पाटी की भूमिका देखते हैं और क्या आपका आपके पार्टी का एजेंड आया मेनिफेस्टो है आगे के क्या और नो हुक्त च्नाप मेंहता है क्रीछ भी शुर्थ तो पाटडी का मेनु थेस्टो हमारी राष्टी खारिकारडी और राष्टी एत्रिक जी के सहमती से और जो गरांड वर्ग कर रहे हैं पॉलिटी के परकार उन लोहों के जो भी अच्छे आइडिया जहां जनता प्रभावित हो सकती हैं जहां जनता को कि अस्मादान हो सकते है समस्याओं के समादान हो सकते हैं वो जरूर उन्मस में सामिल किये जाएगी जो भी आएगा वो समय के साथ आपको पता लिए साथ फिर भी कोई ऐसी चीज हो कि आपको लग रहा है कि अभी जो पार्टी है उसमें कुछ खामिया या कुछ कमिया आप देख रहे हों जो आप चाहते हैं कि यदी हमारी सरकार बनती है तो इसमें बतलाब लिष्चित तोर पर बने चाहिए अज़री मंतरीजी जीनया है सिरपास्टीरी सिरपाल सिंगे आदवजी ने साहथ कहा है अगर हम सरकार में आते हैं, तो प्रत्य एक परिवार को पोसिस ये करेंगे, कि प्रत्य एक परिवार के एक लड़के को एक लड़की को रोजगार दिया जाएगा, और उनको कुछ लोगों को ट्रेंड किया जाएगा, जो अपना, खुद का अपना सेट अप लगा सकें, और क नहीं बच्चे आपको करना हैं, तो उसको लेकर किया आपके विचार है कि उनका जो ये नियम है, जो उनकी लागो किया है, वो ठीक है कि इसे जन संक्या निंतरड होना में भी जालूरी है। जन संक्यान इंतिरड होना सबसे बहुत जरूरी है और जन संक्यान इंतिरड के हिसाब से पनून आएगा तो इसको विधाय को रखा जाएगा सदन में उसके चर्चा भी ओगी और सदन की लोग पारित करके फिर आगे पी लाइंगे तो सबको पता पता लग तो क्या माना जाए कि आने वाले विधानसभा चुनाव में रस्पा कितना हट तक खुद लड़ेगी या किसी के साथ में सायोग करेगी किसी का या कैसे मतलब आगे की रिणनीती कैसे रहेगी है जनिमें कि आटकी प्रत्धेश चैनल पर प्रत्तेश जिले में जाु रहे हैं स्रवी लोगों से हुम लोग मिल रहे हैं एक सबसे इंधोरी है कि भाँ पार्टी की स्थाफना के बाद हम 75 जिलों में अज अपना समथन बना चुके हैं और उसमें कई ऐसे जिले हैं जिनमें हम बूतिसतर तक पहुंच गई हैं इसमें एक फिरुजवालभी साहित तो बूतिसतर तक हमारी कमेटियां कुमेटियां बन चुकी हैं और हमारे ऐसे कई दिग्ज नेता है जो जमीनी इस तरप कहाम कर रहे हैं और इसवार चुनाम लड़े अब इस वाका भी विरोध कर रहे थो और सुनने में याता है की प्रशपा और सपा लग बगे की बात है की गर के हैं तो हो सकता है कि आने वाले पविश में साथ साथ में दोनों लोग डढ़े हैं देखि आगे की कट बंदन का और जो भी इस तरीके के कोई अगर सवाल जवाव है तो वह आदधी राष्टी यत्तेस और आध मरी राष्टी कुर कमेंटी डिसाइड करेगी क्या होना है उसमें भी इन सब चीजों को कि महःगाई बेलगाम है अज आप ठानी इस तर पर चले जाएए या तैसेल इस तर पर चले जाएए कोई काम होनी राहिए तक और जगेए हर ब्यक्ति जो जाहदिकारी है नियों पैसे मांग जैग का काम नहीं कर रहा है और जन परतिर निती हैं जन परत और जिला प्रसासन और यहां का जो बाचपा की जिला कमेंटी के लोग है और उसके अलाबा बाचपा के जन परते ने दिए वह अक्सर गायब देखते हैं या फरी बूसरी वारूप लगाते हैं अब सब्सक्राइब अब भी डेंगू चल रहा है डेंगू का वैरल बहुत कई मोते हो चुकी है हैं इसका जम्मेदार आप किसे ठ्हराना चाहते हैं ने जबह हैं कि प्रसासन को और यहां के जन-परतिनिदियों को समझता हैं ग्र्ट्साथ safe chaine अगर एक्तिमी होते तो प्रसासन उनके अंभूर काम करता और जन परतिनिदी उनसे काम कराते हैं जनप्रतिनिधी गाया में छेतर से गाया जनप्रतिनिदियों का आज आगसा जाई उनकंट कर रहे हैं हूं पे घर वां उनकि ऋरहा है।OTT किस तरीके से वह जनप्रतिनिदी भिलते जनता को अपना पच्च रखते हैं किस तरीके से यह पर दंब ठाइब रहाハट है से मिलने बाद कर ले इस सरकार में ये हालाव पैदा हो गए आप उसी का कारड़ किया जगए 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 नगर निकम आज एकदम क्यों मसीन यूद इस तरबे चला रहा है क्यों गंदली साफ कर रहा है यह कहां पहले भी हो सकते थे एंटी लारवा का पहले भी छड़काव हो सकता था ऐंटी लारवा च्ड़का बहुत सकता था उसके अलबा जहां पानी जम हो रहा हुआ पानी का निकासी के लिए रास्ता बनाया सकता था उसके अलावा दुनिया बर्की जो मलेरिया की और यह दवाईयां है इस चड़का वोना चाहिए था जगए-जगए प्रचार में पूरी तरीके से परचार में आगे हैं जमीनी इस तरह कुछ ही नहीं जमीनी सतर पर पुछ नहीं आज उसी का बोगतान पढ़ रहा है प्रवजाबाद को पुरुजाबाद में मुक्ष्मंत्री ती आये कि उन्हें क्यों आना पड़ा है मेडिया उसाइस में तो उस दिन बायट देख रहाता, मेडिया उसे जो बायट ले रहे थे, मैंने उनकी बायट देखी थे, कुछ माइला हैं उसमें यह भी कहले हैं कि के योगी जी आये, बाबा आये, बाबा आने के बाद खाली कुड़ता आला भी चले गए, कोई साहन बूती नहीं मिलिया परमा से ट्रेफर कीजाते हैं आगरा के लिए, वो ड्रामा सेंटर स्रीफ ड्रामा है, ड्रामा सेंटर बना हुगा है, वह कुछ नहीं हो रहा है यूगी जी अभी यूगी जी ततकाली एक CMO यहां ततकालीन CMO जो है उन पर कार्डवाई की गाजगिरा दी गई एक CMO की दिलती है क्या यह पहले से यूद इस तरफे काम होना चाहिए था निरडायक भूमिका होनी चाहिए जब आप कोरोना महामारी में आप लड़ रही है तो प्रसासन को यह नजर नहीं आया तो यह मानता हूँ यह टीम बर्ग है फ्रुजवाद 25 लाग की आवादी का सह हाई तो यह एक टीम बर्ग है जब तक टीम नहीं होगी और टीम किसकी होती है प्रसासन की और जन्पिलिद्यी जो है यहा के उनके अंदर इच्छा सकती नहीं है काम करने कि उनके अंदर सिर्फ इच्छा सकती दिखावेगी है वोड़पा की राजबनीत और राजब rok से अच्छी तरीकित Ay engage Smj इसके लाभा कुछ भी आप जमीनी इस तर पर दीखिये आप गाउंपाओं चाहिए आप तो आपको क्या मतलब आपकी तरकार बनेगी तो आप उन गाउं में वह सो विदाय मोहिया कराएंगे जो अभी नहीं है तो आपने कितने लगब गाउं में ऐसा देखा होगा कि जहां स पानी की सुविदा नहीं है इस तर एकी की चीजें क्या आपने अनलाइज करी हैं और आपके पांटी क्या उन मुद्वों पर कि कितने हद तक अगल सरकार में आती है तो काम करेंगे एक भी ऐसा मुद्दार नहीं होगा जिसके आम लोग काम नहीं करा होगे ये तो अब्लि सब्सक्राइब करें उसके लिए बजट नहीं है वो सालाओं में गाये मर रही हैं कि जिस मुद्व यह चुनाव लड़ते हैं उनी मुद्वों पर उनकी गाये नहीं गाये गायों के लिए आज प्रोपर बजट नहीं है आप मुझे बताईए 26 रुपए में कोई गाये इसपी गायेए और कितनी मौत्य हो मैं ना कड़ां को पता लगेगा कि अकिकत किया तो गोशाला में हो भी पालन हो रही है यूपा रहा है कोरोना में आपने देखा यह धी और की करकार नहीं कहते हैं कि अप्सेयन की कमी ती सब्सक्राइब नहीं हुए अब तीसरे लॉप डाउन आपको अर्जेंट प्लांट क्यों लगाना पड़ा फीटा काटने की बावाई लुट रहे हैं जिस्फीटा काटने की बावई पूरी गावाई कर रहे हैं बस जनता सब समझदार है जनता आज बड़ी लिखी है सोसल मेडिया से जुड़ी हुई है प्रत्य प्रत्य व्यक्ति आज देख रहा है तो सरकार सोखले वादे कर रही है ऐसा सिदा सिदा आपका रुपै काम कुछ भी नहीं कर रही है अच्छा आपकी सरकार अगर आती है तो ऐसी कौनसी एक मतलब मुझे दो या तीन ऐसी मुख्य बातें बताईए जिन पर आप काम करेंगे ते हमारा मैं आज Australians, मैं यूजन की तोर्प रहे हैं, सबसे बड़ा फूकस हमारा यूजन के सात्षी होगा और फिर भी उसमें टाइम लग रहा है तो समयवादी लोग पहले यूजना चलाती थे उसे यूजना बेरोजगार बता मिलता था बेरोजगारी का बता मिलता था आज एक बच्चे का फॉर्म एक हजार रुपे का फॉर्म बढ़ा जा रहा है और पर्चे बरकरार आउट हो र मैं क्या दें पढ़ रहा है सुबे साम ताने सुन रहा है बढ़े लिए अलाके और शेत्र के निटा और बढ़े नियटा है प्रक्ति एक व्यक्ति से मिलते हैं मैं भी जाता हूँ उसे मिलने मैने में साइट मेरे बास उन्से 2 आर या 3 बार मुलाफित हो जाती है तो जो मेर चाओ नहीं प्रेड़ा प्रेया जही रहता है कि लेर्टर हाथ में आने तक तक उनका मुगाइल नमबर लिया जाए और ततकाल अस्था को निश्कार्ण किया जाए कौन करते हैं है अधिकारियों को करते हैं कि यह हस्पितल पर सासवन की समस्या आए किसी की इनुद्रा पस्ती हुसाए चाहिए के खाने से सम्द्र चाही है आघ पी ऑनों सब्सक्राम करें पांच सासब सुर्ण लोग मिलने जाते हैं कि अंुब कि पिरमें योग से मिलने हैं तो नोग मिलते हैं क्यों मिलते हैं कि वृण करो यते हैं। कि अभी हम तो आयेस की तयारी कर रहे थें उनको को इनकी कोचिंग सही से NEई हो पाइए। जिनकी उम्र बढ़ रही है यह आउटापेस हो जाएंगी उनके लिए हमने एक मुद्दा बनाया पर उस मुद्दी को लेके लगना उस साइकल लेके हम लोग दिल्ली महुंचे परीचोग पर हमें गिरफ्तार कर लिया गया पर दिल्ली नहीं पहुंचने दिया गया सरकार तरी इस सोड़ी टावा और कानपुर नगर कानपुर दियार अनाव यहां डदस पैंस पांशन सेयर लोग बंदफ़ने जार लोग हमने साथ है जनता अपरोश है जनता परिसान तो इतनी लोग हमारे साथ तब फिर आदर्णियं मानें इन सुप्रीक कुर्ट को ने शीज को आनलाइज किया और वो कूर्ट में पी आई एल के वहां के बखी जोने सामिल की तो पी आई एल पे हम लोगों को फैसला आया और आप दिलीब नहीं करेंगे इतना हिंदू की बड़ी ख़वर थी इंडियन एक्सप्रेस ने कवरीज दिया और यहां तक की बासेंटन पोस्ट जो अमेरिका का क्वार है उसने कवरीज देती तो यह बड़ी कवरें थी हम वो समय समय पे आंदूलन करते रहते हैं आदर्डीय श्री शिर्पाल सी है आदर जी हम जब कोई भी दिसा निद्देश देते हैं कार करता हूं को क्योंकि कार करता हूं पर कमान उनकी अच्छी हो फ udah इस खास करिक्रम में आपका आने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया अभार एसे ही समाज के साथ जड़े हुए करिक्रम कों करते रहेंगे और आप उन्हें शामिलोते रहें आपके साथ हुन है और जनता के लिए एक अंत में एक छोटा सा संद्स एक एक वाक्य में अप बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत सुखद मुलाकात रही इंजिनियर राज कुमार यादव जी प्रकितसिल समाजवादी पार्टी लोहिया वाहिनी से हमारे साथ थे, फिर मुलाकात होगी किसी विशेस, शक्सियत के साथ तब तक के लिए नमचे। प्रकितसिल समाज़ के साथ नमचे।